अस्सलाम वालेकुम everyone,
अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to humare vlogs। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करते हैं आप लोग सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और अपने घरों पे सेफ होंगे। तो क्या चल रहा है भैया आप लोगों की लाइफ में? इधर तो जैसे कि आप लोग देख रहे हैं भाई, रात की रोटी फ्राई हो रही है और वो किसके लिए फ्राई हो रही है? वो हो रही है बड़े भाई के लिए, हमारे बड़े भाई के लिए फ्राई। हम अपना नाश्ता दिखा देते हैं, अम्मी अब्बू का नाश्ता दिखा देते हैं, निहाल का भी दिखा ही देते हैं। हमने बोला आज बड़े भाई का ना नाश्ता रिकॉर्ड करते हैं, क्योंकि हम सब नाश्ता जल्दी कर चुके थे और वो थोड़ा सा लेट उठे थे, तो उनके लिए नाश्ता बन रहा था। तो मैंने बोला चलो इसको ही शेयर किया जाए। तो भाई के लिए रोटी फ्राई हो रही थी और उसके अलावा ये है पंजीरी, आपको वो याद होगा हमने बनाई थी भाई, पंजीरी बनाई थी, I think नवंबर के स्टार्ट पे बनाई थी। और ये देखें अब जाके ये इतनी सी रह गई है, ठीक है, मतलब दो महीने एटलीस्ट, हाँ ऑलमोस्ट, हाँ दो महीने कह सकते हैं, तो दो महीने चल जाती है आराम से।
दो महीने चल गए।
और इसमें से बस इतना ही होता है, वो भी डेली बेसिस पे हम लोग नहीं खाते, कोई भी नहीं खाता। और समटाइम्स ये होता है बस थोड़ी थोड़ी सी निकाली, गरम करी और थोड़ी थोड़ी सब ने खा ली, बस ये होता है। तो भाई के लिए अभी नाश्ते के लिए मैं गरम कर रही थी, क्योंकि पूरे दिन तो वो होते नहीं है, वो गए हुए होते हैं अपने ऑफिस, तो उनको नाश्ते में ही हम दे देते हैं। तो ये हो रही है भाई भाई के लिए पंजीरी गरम। और इसके अलावा रात का जो शलजम पालक गोश्त था वो भी गरम कर लिया था, क्योंकि भाई रात का ही खाना खाते हैं, उनको वो ही ज़्यादा पसंद है। हाँ अंडे वगैरह खाते हैं कम, बहुत ही ज़्यादा कम खाते हैं। तो खैर उनका यही सिंपल सा रूटीन है और सिंपल से ही वो नाश्ते करना पसंद करते हैं।
सिर्फ नाश्ता ही सिंपल करते हैं, बाकी दिन बहुत अच्छा <laughs> लविश खाते हैं।
हाँ बाकी दिन तो भाई वो खाली बस वो सादगी में नाश्ता हो जाता है, फिर तो फिर फिर तो रहने दो <laughs> उसके बाद का।
हाँ हाँ, तो बस यहाँ पे ये पंजीरी जो है गरम करी और ये इतनी सी ही क्वांटिटी में खानी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं खानी चाहिए, क्योंकि पर पर्सन की आप कह लें सर्विंग जो है वो इतनी होनी चाहिए, मतलब दो से तीन चमचे, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, क्योंकि इतनी हैवी होती है ये, फैटिंग भी होती है, ज़ाहिर सी बात है, लेकिन असली घी में बनी हुई होती है तो खा सकते हैं, तो ये ताकतवर होती है।
पर पर्सन ताकतवर होती है।
तो ये भाई का नाश्ता है, बस थोड़ी सी पंजीरी है ये, इसमें शलजम पालक गोश्त है और रोटी मैंने फ्राई कर दी थी। भाई से पूछ लेते हैं हम कि सालन रोटी है तो फ्राई कर दे रोटी, कभी उनका मूड होता है तो फ्राई ले लेते हैं, नहीं तो वो नॉर्मली तो वो सादी रोटी खाना पसंद करते हैं, रात की रोटी और सालन। और उसके बाद आ गए हम डायरेक्टली शाम पे।
डायरेक्ट शाम के टाइम पे, शाम के <laughs> शाम नहीं, शाम के टाइम पे आ गए। और गर्मा गर्म सी ना ये शकरकंदी तैयार हो गई थी। और सर्दियों में ना ये चीज़ बड़ी अच्छी लगती है, मतलब कंबल में बैठे हुए हों और चार या पाँच बजे का टाइम हो, गर्मा गर्म कोई भी चीज़ मिल जाए। तो उस टाइम पे तो खैर ये बना ली थी और ये हम खा रहे थे, एंजॉय कर रहे थे। और हम इसी तरह खाते हैं, आप लोगों को हमने दिखा ही दिया है, काफ़ी बार दिखाया है कि हम इसी तरह बनाते हैं और इसी तरह कट करके देन स्पून से खा लेते हैं, हाथ भी गंदे नहीं होते यार। <laughs>
हाँ, और अच्छी लगती है। आज मैंने भी थोड़ी सी खाई थी, आधी खा ली थी जो कट करी है ना। <laughs> इसकी मैंने आधी खा ली थी, नहीं तो मुझे पसंद नहीं है शकरकंदी। और जिन लोगों को देखना है वो प्लीज़ पुराने vlogs में देख सकते हैं, जिसमें हमने शकरकंदी डीपी से अंदाज़ा लगा लेगा, शकरकंदी भूनते हुए दिखाई हुई है तो उसके अंदर हमने बताया हुआ होगा किस तरह क्या कहते हैं इसको पकाया जाता है शकरकंदी को।
शकरकंदी बनाते हैं। वैसे ऐसी ही मैं वर्बली बता दूं कि खाली आप उल्टे तवे पे या कोई भी खाली पैन हो उसको बस गरम करें और उसको हल्की आंच पे, बिल्कुल बूंदों वाली आंच पे ना उसको रख दें और बस इसको थोड़ी थोड़ी देर में टर्न करते रहें, ढक कर रख देगा और ये खुद ही अपने ही मॉइस्चर में गल जाती है।
हाँ, और काफ़ी अच्छी बनती है वो, मतलब हम लोगों ने बाहर से मंगानी छोड़ दी है, जो पठानों के पास होती है ना शकरकंदी, अब तो ऐसा लगता है बॉईल हुई हुई शकरकंदी है, भुनी हुई नहीं लगती वो शकरकंदी, और वो बॉईल हुई हुई होती है, बस उन्होंने ऐसा लगता है बस ऊपर हल्की सी कालक सी <laughs> लगा दी है दिखाने के लिए।
नहीं, कालक नहीं, वो कोयले की ना एक तरह से वो धुनी दे देते हैं खाली। और हाँ, जायका अंदर तक नहीं आता।
जायका नहीं होता उसके अंदर बिल्कुल भी।
जैसे मैंने अपने बचपन तक तो खाई है कि वो अच्छी वो भुनी हुई होती थी कोयले के अंदर, लेकिन उसके बाद फिर हमने नहीं खाई।
और ये बॉक्स हैगा जो कि आया था, एक तरह से आप कह लें ये क्रिसमस की soghat है, और ये आया था हमारे फैमिली फ्रेंड हैं, अब्बू के फ्रेंड हैं एरिक अंकल, उनके घर से आया था। तो हाँ, वो क्रिश्चियन है फैमिली, और फैमिली फ्रेंड है हमारे, बहुत अच्छे family friends हैं वो लोग, तो उनके घर से ये आया था।
क्रिश्चियन है वो फैमिली।
ये टिक्कियाँ हैंगी, ये बाजरे की टिक्कियाँ हैं जो कि बहुत मज़ेदार होती हैं, ये हम लोग भी बनाते हैं और मेरे चैनल पे भी इसकी रेसिपी हैगी। बाजरे की टिक्कियाँ हैं, इसके साथ ये मीठे समोसे हैं जिसके अंदर आप कह लें जो फिलिंग जो हुई हुई है ना, वो ऐसे पंजीरी टाइप की फिलिंग हुई हुई है, मतलब सूजी है, सारे नट्स हैं, कोकोनट वगैरह है इसके अंदर, और थोड़ी सी चीनी हैगी, साबुत चीनी हैगी। ये मीठे समोसे हैंगे। इसके अलावा जो छोटे छोटे आप लोग शेप देख रहे हैं ना, वो हैंगे शक्कर पारे, आप कह सकते हैं शक्कर पारे हैं।
हाँ,
तो ये इस मतलब नाश्ते का आप कह लें स्टफ़ हैगा, जब भी कोई मेहमान आता है तो ये लोग इसी तरह से सर्व करते हैं। ये इस बार बड़े अच्छे बॉक्स में आया था ये, तो हम लोग रिकॉर्ड करना भूल गए थे, हमने इसको एयर टाइट बॉक्स में रख दिया था। फिर उसके बाद वो ने कहा यार इसका इसको हमने रिकॉर्ड नहीं किया ना, मैंने कहा चलो ये बॉक्स के अंदर हम जब खाएंगे इसको टेस्ट करेंगे तो फिर हम आ, क्या कहते हैं दिखा देंगे, शेयर कर देंगे।
शेयर कर देंगे,
तो ये अब्बू गए हुए थे वहाँ, तो उन्होंने अब्बू के हाथ भिजवाया था ये हमारे लिए, और हम सब लोगों ने इसको टेस्ट किया, बड़ा अच्छा हैगा। इसको बस इस तरह से बॉक्स में ही रख दिया है, क्योंकि इस तरह की जो चीज़ें होती हैं उनको आप एक एयर टाइट बॉक्स में रखते हैं तो आप ज़्यादा दिन मतलब चला सकते हैं, ज़्यादा दिन चला के खा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं।
एंजॉय कर सकते हैं। हाँ।
और आप लोग सोच रहे होंगे अभी तक क्रिसमस तो आई नहीं है तो ये अभी से आ गया, तो ऐसे ही होता है जैसे हमारे यहाँ ईद पे तैयारी हो रही होती है तीन चार दिन पहले, इसी तरह सब लोगों के घर में, क्योंकि उन लोगों की भी ईद है और अभी कुछ तीन दिन के बाद है, फ्राइडे को है, तो पहले से ही तैयारियाँ हो रही होती हैं। तो उधर अब्बू गए हुए थे, क्योंकि अब्बू जाते रहते हैं, एरिक अंकल आए हुए हैं फ्रांस से, तो अब्बू का आना जाना होता रहता है वहाँ पे ना, उनसे मिलने जाते रहते हैं। तो फिर वो लोग बना रहे थे, तो फिर शाइना आंटी ने अब्बू के हाथ ये बॉक्स बना के भिजवा दिया। तो काफ़ी मज़ेदार थी सारी चीज़ें, हम लोगों को अच्छी लगी। और ये शक्कर पारे, मुझे शक्कर पाड़े पाड़े शक्कर पारे बहुत अच्छे लगते हैं।
<laughs> शक्कर पारे।
किस किसको पसंद है मुझे बताइएगा।
अच्छा, इसमें आ, हम जो हम तो प्लेन शक्कर पारे बनाते हैं ना, इन्होंने जो शक्कर पारे बनाए हुए थे उसमें सूजी ऐड की हुई थी, तो उसकी वजह से ना एक अलग से क्रंच आ रहा था और काफ़ी हम्म
हाँ। क्रंच आ रहा था और इसका टेस्ट थोड़ा सा डिफरेंट था। मतलब इनकी सारी जो चीज़ें हैं ना, उसका फ्लेवर जो है ना हमारे खानों से काफ़ी डिफरेंट होता है, लेकिन इनके और खाने और हमारे घर के खाने काफ़ी सिमिलर रहेंगे, टेस्ट काफ़ी सिमिलर है। मतलब वो लोग भी स्पाइसी खाते हैं, हम लोग भी बहुत स्पाइसी खाते हैं। और अच्छा, ये आ गए हम रात के टाइम पे। ज़ोया को हो रहा था नज़ला बहुत ज़्यादा ना, तो ज़ोया को मैंने कहा मैं ना यखनी बना देती हूँ। पहले मैं सोच रही थी कॉर्न soup बना लूँ, फिर मैंने सोचा नहीं मैं ना यखनी बना देती हूँ। उसके अंदर फिर मैंने ज़ोया से पूछा एक अंडा भी ऐड कर देते हैं तो ये हमारा एक मील हो जाएगा। और रात में हम लोगों ने खाने में यही खाया था ज़ोया और मैंने। तो ये बस चिकन का आप कह लें स्टॉक है, इसके अंदर मैंने सारे पिसे हुए मसाले ऐड किए थे। अगर आप लोगों को मैं बताऊं, अच्छा मैं बता देती हूँ जल्दी से ना इसमें क्या क्या ऐड किया था। मैंने इसमें थोड़ा सा अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया था। चिकन था मेरे पास 200 ग्राम्स के बराबर और बोनलेस चिकन था मेरे पास, आइडियली बोन्स वाला होना चाहिए। अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड किया था, थोड़ा सा धनिया पाउडर, हल्दी, ज़ीरा पाउडर, नमक और काली मिर्चें मैंने कूट के अच्छी तरीके से वो ऐड कर दी थी। और इसको मैंने तकरीबन सिमरिंग पॉइंट पे पकाया था एक घंटे तक ना। तो हल्दी मैंने थोड़ी अच्छी क्वांटिटी में ऐड करी थी, इसलिए इसका ये थोड़ा सा येलो येलो सा कलर है, लेकिन इसका जायका बहुत अच्छा था। तो बस रात में हमने यही खाया था और आजकल इसी तरह से चल रहा है क्योंकि फ़्लू होता है। हमारे यहाँ निहाल को बहुत ज़्यादा फ़्लू रहता है, मुझे भी रहता है, ज़ोया को आजकल हुआ हुआ है फ़्लू, तो मैंने इसलिए soup बना दिया था। और soup तो बनता ही रहता है, निहाल के लिए बहुत ज़्यादा soup बनता है हमारे घर में, क्योंकि उसको उसको बेचारे को बहुत ज़्यादा छींकें आती हैं। मेरी तो खैर काफ़ी रुक गई हैं क्योंकि मैंने अपना ट्रीटमेंट करवा दिया था।
ठीक है।
हाँ, छींकें मेरी रुक गई, नहीं तो मैं तो सुबह उठते ही ना ऐसा होता था आधे घंटे तक मुझे छींकें आती रहती थी नॉन स्टॉप ना। तो मैंने अपना एलर्जी का ट्रीटमेंट करवा लिया था, होम्योपैथिक करवाया था, जो कि बहुत अच्छा रहा और उससे मुझे काफ़ी फ़ायदा है कि उसके बाद से मुझे ये जो सुबह में उठते एकदम से छींकें आनी स्टार्ट हो जाती हैं ना, तो ऐसे नहीं होता। कभी कभी ऐसा होता है कि जब बहुत ज़्यादा मौसम ख़राब हो, बहुत ज़्यादा ड्राई हवा चल रही हो ना, तब इस तरह से होता है कि मुझे बहुत ज़्यादा छींकें आने लगती है, नहीं तो रोज़ाना का नहीं होता। अब ये कि निहाल का भी हमें करवाना पड़ेगा तो अच्छा रहेगा, ताकि उसकी भी ये प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाए, क्योंकि छींकें आ रही होती है ना बहुत ज़्यादा तो आपको हल्का सा फ्लू हो ही जाता है। फ्लू नहीं, आपको फीवर हो जाता है, सॉरी गलत बोल दिया मैंने।
<laughs> हाँ।
तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ ऑर्डर, और ऑर्डर का केक बन रहा है। तो मेरे पास एरिक अंकल के घर से ही आया हुआ था।
केक नहीं, केक्स बन रहे हैं।
हाँ, केक्स बन रहे हैं।
<laughs> जब इतना ज़्यादा अमेज़ा है जो आपको दिख रहा है।
हाँ, ये तो एक ही बैच है, बहुत सारे बैच बने थे। और क्या कहते हैं, इधर मैं बस बना रही हूँ। तो इसमें क्या होता है, जब हम बेकिंग कर रहे होते हैं ना तो पूरा kitchen हमारा फैल जाता है, क्योंकि उसमें इतने ज़्यादा बर्तन चाहिए होते हैं। और अंडे हमेशा जब भी तोड़ा करें ना, ज़्यादा अंडों का इस्तेमाल है ना, तो उसको एक अलग बोल में तोड़ा करें, उसके बाद मेन जो आपका बाउल है उसके अंदर ऐड किया करें, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है ख़राब अंडा निकल आता है। मेरे साथ हुआ है स्टार्टिंग में ना, मैं पहले देखती नहीं थी और एक एक करके अंडे तोड़ना स्टार्ट कर दिया करती थी, और लास्ट वाला जो अंडा होता था ना, जैसे मैं छः अंडों का केक बना रही हूँ तो और वो ख़राब निकलता था, मुझे सारे अंडे फेंकने पड़ जाते थे। लेकिन खैर अब तो अंदाज़ा हो गया इतना। अच्छा, ये फॉइल की बॉक्सेस हैं और ये हाफ़ पाउंड का इसमें मिक्सचर आता है, तो इसी के अंदर मैं इसको बेक करूँगी। आप कह लें ये स्मॉल केक्स बन रहे हैं, छोटे छोटे से बनेंगे।
काफ़ी सारे बनेंगे। तो यहाँ पे बस मैं केक की तैयारी कर रही हूँ और ये मैंने रात से ही स्टार्ट कर दी थी कि मैं कुछ बैच जो है जो है वो रात में बना लूँगी और कुछ जो है मैं सुबह उठ के बना लूँगी, क्योंकि मुझे सुबह में ही इसको डिलीवर भी करना था, क्योंकि उन लोगों को गिफ्ट वगैरह भेजने होते हैं सबको, इस वजह से गिफ्ट एज अ गिफ्ट के तौर पे केक भेजना होता है। इस वजह से उन्होंने हमें रिक्वेस्ट की थी कि ट्वेंटी थ्री को ही उनको अगर केक मिल जाए तो सही है। तो फिर मैंने कहा चलो मैं ट्वेंटी थ्री को इसको रेडी कर देती हूँ। लेकिन ये वाले केक्स बनाने में, इधर मैं केक्स बना रही हूँ, ज़ोया बाकी तैयारी कर रही होती है, जैसे कि इसको हम अच्छे से पैक करके और डेकोरेट करके उसके बाद ही डिलीवर करते हैं, और जो कि काफ़ी अच्छा लगता है। मतलब आप एज अ गिफ्ट किसी को दे सकते हैं बहुत आसानी से,
क्योंकि हम इस अच्छी पैकिंग यूँ भी करते हैं। एक तो ये हमारे family friends हैं इसलिए हम ज़रा और ख़्याल करते हैं। इसके अलावा ये क्योंकि इनको गिफ्ट देना होता है, आगे अपनी फैमिलीज़ में गिफ्ट देना होता है, तो इस हिसाब से हम इसकी पैकिंग करते हैं। बहुत खूबसूरत पैकिंग होती है। इंशाल्लाह आपको आगे वीडियो में देखते रहेंगे कि पता चलता रहेगा कि क्या हो रहा है। और ये देखें आप ये इस तरह से बैटर इसमें ऐड कर रही हैं और इसके बाद जब ये पूरे ना वो ट्रे रेडी हो जाएगी ना तो हम इसको बेक करने के लिए हमने इसको रख दिया था। और उसके बाद फिर मैं इसके आगे की प्रोसेस पे आ गए थे हम लोग, जो इसकी डेकोरेशन का सामान होता है उसके ऊपर हम आ गए थे। मतलब उसमें छोटी छोटी सी ना डिटेलिंग करनी होती है, वो हमें भी अच्छा लगता है करना और उससे बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। और जब आप ये ये रेडी होगा ना तब आप देखिएगा कि कितने प्यारे और ख़ूबसूरत से ना ये पैकिंग बन के तैयार होती है ना। फिर आप देखिएगा ये छोटे छोटे से स्टार्स बन जाते हैं। और इसके अलावा ये फॉर्मिक की शीट होती है, मतलब कौन सी हम्म
ग्लिटर वाली शीट है ये, और ये स्टिकर वाली होती है ना, तो इसके अंदर हम ना छोटी छोटी सी चीज़ें कट कर लेते हैं। आज हमने निहाल को भी बिठा लिया था, वो तंग कर रहा होता है ना, उसको एक काम में लगा दो तो <laughs> वो सुकून हो जाता है थोड़ा सा ना। तो खैर उसको मैंने बिठाया था कि जाओ अपिया के साथ बैठ के आ, क्या कहते हैं ये कटिंग करवाओ। तो फिर मैं आ गई थी ओवन में रख कर और मैं ये दिखाने लगी थी चीज़ें। और ये रिबन्स आएंगे जो कि हम डेकोरेशन में जब उसको पैक करेंगे तब इस्तेमाल करेंगे इसको। इसके अलावा जो है ये फ्री हैंड ही बना रही है, ट्रीज़ बना रही है जो है क्रिसमस ट्री, ये ग्रीन कलर की शीट पे बना रही है छोटे छोटे से। और इनकी कटिंग करने में काफ़ी टाइम लग जाता है, थोड़ा मेहनत तलब काम है, लेकिन ये है कि वो बहुत प्रेजेंटेबल लगता है। तो ये देखें तो ये किस तरह से इसको कट कर रही है। और निहाल को हमने स्टार्स दे दिए थे आ, काटने के लिए कि वो इजी है और वो आसानी से काट लेगा, लेकिन उससे वो भी नहीं कट रहे थे लड़के से।
कटिंग करने के लिए, हाँ। <laughs> तो थोड़े बहुत स्टार्स कट कर लिए थे, हार्ट कट कर लिए थे।
<laughs>
ये देखें ट्री है खूबसूरत सा, छोटा सा, क्यूट सा। और इसी तरह जो एक बैल होती है बैल कट कर ली थी। इसी तरह छोटी छोटी सी ना डिटेलिंग हम करते हैं तो बहुत ज़्यादा प्यारा लगता है। और अगर आपको इसका पूरा फाइनल वाला लुक देखना है ना कि केक कैसे बन के तैयार हुए, इसको हमने कैसे डेकोरेट किया, इसको हम किस तरीके से रैप करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो आपने लाजमी देखनी है। कल का व्लॉग आपने लाजमी देखना है क्योंकि बहुत ही खूबसूरत बन के ये तैयार होता है।
तो आधा काम हो गया था रात को और आधा काम हमें करना था सुबह। तो नेक्स्ट व्लॉग आप लोगों ने लाजमी देखना है और यहीं पे कर देती हूँ अपने व्लॉग को एंड। आप लोगों ने बताना है आज का व्लॉग आपको कैसा लगा और अगर अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ साथ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ साथ बेल आइकन को क्लिक करना नहीं भूलेगा। हम दोनों को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching.
Thank you for watching.
अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।